नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग बिहार। स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Magadh Samvaad. मैं आपके साथ हूं Sunil Bobby. हम आपको बिहार के हर खबरों से आज कराएंगे रूबरू, चाहे वह बात सरकार की हो या जनता की सरोकार की, हर खबरों से आपको कराएंगे रूबरू।
आज चौदह दिसंबर दो हज़ार बीस है। आइए जानते हैं बिहार की प्रमुख खबरों को। बिहार में अठारह दिसंबर से बढ़ेगी ठंड का कहर। बिहार में ठंड का असर अठारह दिसंबर से बढ़ सकता है। इस दौरान न्यूनतम तापमान में भारी गिरावट दर्ज किए जाने की उम्मीद जताई जा रही है। पटना स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के मौसम वैज्ञानिक आनंद शंकर ने पूर्वानुमान जताते हुए बताया कि इस दौरान बिहार के कई जिलों का तापमान सात डिग्री तक रहने की संभावना है।
उन्होंने
बताया कि अगले बहत्तर घंटे तक बिहार के लोगों को घने कोहरे से राहत मिलेगी, लेकिन इस दौरान ठंड बरकरार रहेगी। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों में हल्की बारिश को लेकर भी पूर्वानुमान जताया है। मौसम विभाग के मुताबिक बिहार के कई हिस्सों में बारिश पंद्रह दिसंबर और सोलह दिसंबर को हो सकती है। बारिश के कारण पश्चिमी विक्षोभ का सक्रिय होना बताया जा रहा है। भाजपा नेता व केंद्रीय मंत्री रविशंकर कुमार ने कहा कि अब कहीं भी अनाज बेच सकते हैं किसान। कहा, नए कृषि कानून से बढ़ेगी आय, विपक्ष कर रहा है झूठ की खेती। किसान कहीं भी बाजार में अपनी फसल का अनाज बेच सकते हैं। नए कृषि कानून से किसानों की आय बढ़ेगी, विपक्षी झूठ की खेती कर रहे हैं। उक्त बातें रविवार को केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने बख्तियारपुर प्रखंड के टेका बीघा गांव के समीप आयोजित किसान सम्मेलन में कही। प्रसाद ने नए कृषि कानून से होने वाले फायदों के बारे में कहा कि हमारी सरकार गरीबों एवं किसानों के लिए काम करती है। प्रधानमंत्री मोदी ने किसान सम्मान योजना लागू की है। इसके तहत अस्सी लाख किसानों को आठ हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं। कोरोना काल में अस्सी करोड़ लोगों को पाँच किलो चावल, गेहूं व दाल केंद्र सरकार ने उपलब्ध कराया। किसान अब मंडी, पैक्स, व्यापार मंडल समेत किसी भी बाजार में फसल बेचने जा सकते हैं। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पर भी कोई किसानों की जमीन लेगा तो उसका कोई अधिकार नहीं होगा। कार्यक्रम में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने कहा कि बिहार के सभी जिलों में किसान सम्मेलन और चौपाल का आयोजन होगा। बिना परीक्षा आठवीं तक के बच्चे जा सकते हैं अगली कक्षा में। कोरोना संकट से स्कूल बंदी के कारण शिक्षा विभाग कर रहा है मंथन। बिहार के सरकारी प्रारंभिक स्कूलों में पढ़ने वाले पहली से आठवीं कक्षा तक के करीब एक दशमलव छह छह करोड़ बच्चे बिना परीक्षा के अगली कक्षा में प्रोन्नति किए जा सकते हैं। चूँकि पहली से आठवीं तक के स्कूल अब भी बंद पड़े हैं। नए साल में फरवरी से ही बोर्ड की परीक्षाएं आरंभ हो जाएगी। ऐसे में नए साल के पहले दो महीने में राज्य के सरकारी प्रारंभिक स्कूल खुल पाएंगे, छात्र छात्राओं की पढ़ाई हो पाएगी, उनके वार्षिक मूल्यांकन परीक्षाएं ली जा सक, सकेगी। इसके आसार कम ही हैं। विदित हो कि प्रारंभिक शिक्षक भी बोर्ड परीक्षा के वीक्षण कार्य में लगाए जाते हैं।
ऐसे में शिक्षा विभाग के पास एक ही विकल्प बचता है, शैक्षणिक सत्र दो हज़ार उन्नीस बीस की तरह ही दो हज़ार बीस इक्कीस में भी प्रारंभिक कक्षाओं के बच्चों को बिना परीक्षा लिए ही अगली कक्षा में प्रोन्नत कर दिया जाए। हालांकि सरकार के स्तर से इस पर इस मुद्दे पर अभी निर्णय नहीं लिया गया है, बाकी निर्णय लेने की संभावना है। लेकिन विश्वस्त सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक शिक्षा विभाग इस पर गंभीर मंथन कर रहा है। दिसंबर के अंत तक आठ दशमलव पाँच प्रतिशत ब्याज डालेगा E P F O। E P F O वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए करीब छह करोड़ अंशधारकों के कर्मचारी भविष्य निधि ई पी एफ खातों में दिसंबर के अंत तक एकमुश्त आठ दशमलव पाँच प्रतिशत का ब्याज डालेगा। श्रम मंत्रालय के वित्त मंत्रालय को इस संबंध में प्रस्ताव भेजा है। चौबीस घंटे मिलेगी आर टी जी एस की सुविधा, दो लाख रुपए से ज्यादा ट्रांजैक्शन में होगी आसानी। बैंकों का real time gross settlement system R T G S अब चौबीस घंटे सातों दिन उपलब्ध होगा। तेरह दिसंबर से यह सुविधा शुरू हो गई है। भारतीय रिजर्व बैंक गवर्नर शशिकांत दास ने सोशल मीडिया पर जानकारी दी। हालांकि इसका फैसला चार दिसंबर को संपन्न मॉनेटरी पॉलिसी की बैठक में ही ले लिया गया था। बता दें कि इस सिस्टम से अब ग्राहकों को पैसे भेजने में आसानी हो जाएगी। वर्तमान में यह सिस्टम हर महीने के दूसरे और चौथे शनिवार को छोड़कर सप्ताह के सभी कार्य दिवसों में सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक काम करता है, जो बीते रात से चौबीस घंटे सातों दिन उपलब्ध रहेगा। प्रदेश के हर शहर में डेढ़ सौ की क्षमता वाले वृद्धाश्रम बनाने की हो रही है तैयारी। नगर विकास एवं आवास विभाग को मिल सकती है नए वृद्धाश्रमों के निर्माण की जिम्मेदारी। अभी समाज कल्याण विभाग की देखरेख में आधा दर्जन शहरों में संचालित हो रहे हैं वृद्धाश्रम। मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना के बाद बिहार सरकार अब वृद्धों के लिए राज्य के हर शहर में डेढ़ सौ की क्षमता वाले वृद्धाश्रम बनाने की तैयारी कर रही है। इस पर आरंभिक चर्चा शुरू हो गई है। वृद्धजन पेंशन योजना साठ वर्ष से अधिक उम्र के उन बुजुर्गों के लिए है जिन्हें किसी तरह की पेंशन नहीं मिलती है। राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग के अध्ययन के अनुसार देश में वर्ष दो हज़ार इक्कीस तक साठ वर्ष से अधिक उम्र के लोगों की संख्या बढ़कर तकरीबन चौदह करोड़ बत्तीस लाख हो जाएगी। उसमें तकरीबन सात करोड़ छह लाख पुरुष और सात करोड़ छब्बीस लाख महिलाएं होंगी। बुजुर्ग जनसंख्या में बिहार की भी बड़ी हिस्सेदारी होगी। बिहार में वर्ष दो हज़ार इक्कीस में कुल आबादी के दस दशमलव सात जीरो प्रतिशत हिस्सा वृद्धों की हो जाएगी। बंगाल के विधानसभा चुनाव में किस्मत आजमाएगा हम। जीतन राम मांझी की अध्यक्षता वाला हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा पश्चिम बंगाल के विधानसभा चुनाव में अपने प्रत्याशी उतारेगा।
रविवार को पार्टी के राष्ट्रीय परिषद की बैठक में सर्वसम्मति से यह फैसला लिया गया है। इससे पहले राष्ट्रीय परिषद का उद्घाटन जीतन राम मांझी ने किया। प्रारंभ में प्रदेश अध्यक्ष बी एल वैष्णोत्री ने पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं का स्वागत किया और उन्हें जीत की बधाई दी। बैठक को संबोधित करते हुए पार्टी के राष्ट्रीय प्रधान सचिव, महासचिव और लघु जल संसाधन मंत्री संतोष कुमार सुमन ने कहा कि हमारा उद्देश्य गरीबों का विकास है। हम सिर्फ गरीबों के लिए काम करेंगे और गरीब हटाओ पार्टी का मुद्दा होगा। उन्होंने घोषणा की कि पार्टी आने वाले दिनों में पश्चिम बंगाल का चुनाव लड़ेगी। इसके लिए आवश्यक है पार्टी कार्यकर्ता एकजुट हो। जीतन राम मांझी ने कहा कि पार्टी चलाना आसान नहीं है। वर्तमान राजनीति का गुणवत्ता सिद्धांत पर नहीं बल्कि जातिगत समीकरण पर चलती है। जाति और धर्म के नाम पर सुयोग्य उम्मीदवार चुनाव जीतने से रह जाते हैं। पंद्रह दिसंबर से माले का किसान बचाओ देश बचाओ अभियान होगा शुरू। भाकपा माले ने किसानों के अधिकारों के सवालों पर आंदोलन तेज करने की घोषणा कर दी है। इसके तहत माले की ओर से पंद्रह से अट्ठाईस दिसंबर तक पूरे प्रदेश में किसान बचाओ देश बचाओ अभियान चलाया जाएगा और उनतीस दिसंबर को राजभवन मार्च कर राज्यपाल को मांगों से संबंधित ज्ञापन सौंपा जाएगा। माले के राज्य सचिव कुणाल, अखिल भारतीय किसान महासभा के महासचिव राजा राम सिंह, सचिव उमेश सिंह तथा अस्थायी समिति के सदस्य राजा राम ने रविवार को यह जानकारी दी। नेताओं ने कहा है कि हर एक गांव में किसान पंचायतों का आयोजन होगा और वहां से इन कानूनों के खिलाफ प्रस्ताव पारित किए जाएंगे। इस दौरान पंचायतों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह का पुतला दहन भी किया जाएगा। गतिरोध खत्म करने को नई रणनीति शुरू। गृह मंत्री अमित शाह से मिले केंद्रीय मंत्री तोमर और सोम प्रकाश। किसानों से टकराव बढ़ता देख सरकार सजग। गृह मंत्री से मुलाकात में मौजूद रहे पंजाब भाजपा के कुछ नेता। कृषि मंत्री तोमर ने विपक्ष पर लगाया दुष्प्रचार करने का आरोप। कहा, कुछ लोग सिर्फ विरोध ही करते हैं, यह उनका स्वभाव है। उत्तराखंड से आए कानून समर्थक किसानों ने की कृषि मंत्री से मुलाकात। केंद्रीय मंत्री जावड़ेकर ने कहा, किसानों से बातचीत के दरवाजे हमेशा खुले हैं। कृषि कानूनों के विरोध में आंदोलन कर रहे किसानों से टकराव बढ़ता देख सरकार नई रणनीति बनाने में जुट गई है। प्रदर्शन उग्र करने की किसानों की तैयारी के बीच रविवार को कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और वाणिज्य एवं उद्योग राज्य मंत्री सोम प्रकाश ने गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात कर परिस्थितियों पर चर्चा की। इस दौरान पंजाब से कुछ भाजपा नेता भी मौजूद रहे। तोमर, सोम प्रकाश और केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल केंद्र की ओर से प्रदर्शनकारी किसानों से बात कर रहे हैं। इस बीच कानून के समर्थन में उत्तराखंड से आए सौ से ज्यादा किसानों से बात करते हुए कृषि मंत्री तोमर ने नए कानूनों के खिलाफ दुष्प्रचार के लिए विपक्ष पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि इन कानूनों से शुरुआत में कुछ परेशानी लग सकती है, लेकिन आगे चलकर ये किसानों के लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगी।
किसानों के साथ इस बैठक में कृषि मंत्री, राज्य मंत्री कैलाश चौधरी और उत्तराखंड से शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे भी मौजूद रहे। तोमर ने कहा, सरकार ने जम्मू कश्मीर और विशेष दर्जा हटाया, अब भी विरोध हुआ। संशोधित नागरिकता कानून चला लाया गया, तब भी विरोध हुआ। कृषि सुधार किए गए, तब भी विरोध हुआ। कुछ लोग हैं जो केवल विरोध करते हैं और देश को कमजोर करते हैं। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि किसानों के लिए सरकार के दरवाजे खुले हैं, सरकार उनकी चिंताओं पर बात करने के लिए तैयार है। खुला गोलघर दीदार को पहुंचे लोग। संक्रमण के चलते आठ माह से बंद रहे गोलघर को दर्शकों के दीदार के लिए खोल दिया गया है, लेकिन गोलघर पर चढ़ने की अनुमति अभी नहीं दी गई है। कोरोना संक्रमण के चलते गोलघर को तेरह मार्च से बंद कर दिया गया था। दर्शकों के लिए खोला गया तो यहां लोग पहुंचने लगे हैं। सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे तक गोलघर का दीदार किया जा सकता है। इसके लिए दर्शकों को पाँच रुपये का टिकट लेना होता है। हर दिन यहाँ चार सौ से पाँच सौ लोग पहुंच रहे हैं। शनिवार को छह सौ सोलह लोगों ने गोलघर का दीदार किया। अगर यह वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर लें। अगर यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। खबरों में आज बस इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।